हेलो गाइज and welcome back to your channel exam republic तो दोस्तों आज मैं आपके साथ लेके हैं हूँ part 2 of the Ukraine-Russia war 13 cards for prelims prelims AC series में जिसमें कि हम देखने वाले हैं जो बचे वे topics है हमारे जो कि हमने identify किये थे important है prelims examination point of view से Ukraine और Russia war में जो कि अभी news में आपने बहुत से words सुने होंगे तो आप thumbnail में देखी रहे होंगे कौन-कौन से topics हैं और इसमें से आदे हम cover कर चुके हैं और बचेवे topics आज हम cover करने वाले हैं तो दोस्तों यदि आप नए है हमारे चैनल पर मैं आपको यह नहीं कहूंगा कि आप अभी subscribe कीजिए हमारे चैनल को वीडियो अन्त तक देखेगा अगर आपको पसंद आए content आपको पसंद आए तो ही आप हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा अन्य था कोई बात नहीं तो दोस्तों आईए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो तो दोस्तों यह पहले के 6 topics जो हैं और अरेड़ी हम first part में cover कर चुके हैं Cuban Missile Crisis तक तो इसको अगर देखना चाते हैं तो इसका link आपकी स्क्रीन पे flash कर रहोगा और top right hand corner पे उसको click करके आप देख सकते हैं तो बचे हुए जो 7 topic हैं वो आज हम cover करने वाले हैं geography of the region देखेंगे head of states कौन कौन इंवाल्ट है UNSC UNGA के बारे में जानेंगे European Union के बारे में जानेंगे vacuum bomb बहुत ही न्यूज में रहा है इसके बारे में जानेंगे parliaments of the world economies at stake यह सारे के सारे topics आज हम cover करेंगे तो आए शुरू करते हैं पहले topic geography of the region तो दोस्तों यह है map of the Europe जिसमें की पूरी Europe की countries मैंने आपको दिखाई है Google Maps से ल जब न्यूज में था तो Centralation जो countries है यह republics इनने कहा जाता Centralation republics उनकी capitals को match करने के लिए कहा गया था तो UPSC से related मैंना जैसे ही का कि जो question पूछे जा चुके है उसी lines में हम आगे का ये video हमने topic select किये है तो आज हम इन सारी capitals के बारे में जानने वाले है geography of the region में और ये क्यों important है इसके sea roots क्या क्या है वो देखेंगे हम तो ये बड़ा map है मैं इसको zoom in करके आपको region wise दिखाऊंगा अलगलग countries और उनकी capital सबसे पहले ठीक है तो पहले हम देख रहते हैं जहां पर युद अभी तक चल रहा है जुद जो छिड़ा हुआ है Eastern Europe के बारे में जान लेते हैं उनकी countries और capital के बारे में तो सबसे पहले आ जाती है Russia की capital ये सबको पता ही होगा Moscow है Russia की capital फिर Ukraine की capital क्या है ये भी न्यूज में है Kiev तो Kiev है Ukraine की capital Russia की Moscow then आ जाता है Belarus Belarus भी Russia को help कर रहा है मैंने को last video में पता है CSTO का part है तो Belarus की capital है Minsk फिर हम देख लेंगे थोड़ी सी जो एक Soviet state है जो Soviet Union का part थी लेकिन अब नहीं है NATO का part है उन तीन countries के बारे में जान लेते हैं छोटी-छोटी जी countries है ये आप देख सकते हैं इस map में सबसे बहुत है Estonia Estonia की capital है Telenin Telenin जो है Estonia की capital है Latvia की capital है Riga and Lithuania की है Vilnius very important इन तीन countries की capital याद कर लेना ये पूछी जा सकती है match the column following में ठीक है तो Estonia की है इसके अंदर Telenin Latvia की है Riga Lithuania की है Vilnius right फिर आ जाते हैं bordering country जहां से ये evacuation process करे जा रहे है Ukraine से तो पोलेंड है सबसे important country Warsaw इसकी capital है Romania में भी गए हमारे evacuation के लिए C-17 जो हमारा जो evacuation का Air Force का जो बड़ा वाला plane है वो यहां की है Romania तो इनकी capital है Bucharest ये आपको याद करना है ठीक है फिर Moldova जो है उसकी capital है Kisnau and Hungary की capital है Budapest ये आपको पता होगा काफी लोग होगा तो ये जो capitals है ये आपको सारी की सारी याद होनी चाहिए Map से आप याद करेंगे तो ज़्यादा सानी है इसमें से जो है जो एक सोवेट रिपब्लिक्स है ना उनकी ज़्यादा important है Estonia, Latvia और Lithuania Very very important Mass the column form में पूछा जाएगा CIS States का पूछा गया था उस बेकिसान का जाकिसान और उनकी match करनी थी आपको capitals तो यह पूछा जा सकता है क्योंकि यह रीजन जो है न्यूस में है अगला देख लेते हैं अब हम देखेंगे Nordic States जो है कौन-कौन सी है वह पता रहता हूं कि इसमें एक बारी तो सबसे बहले है Finland जिसका ती रशिया से border है अब इनको भी खतरा लग रहा है कि हम पे रशिया पे टैक ना कर दे क्योंकि हम नेटो में जोइन करना चाहते है Finland भी नेटो जोइन करना चाहता है तो फिनलेंड की capital है Helsinki ठीक फिर आती है Sweden Sweden की capital Stockholm नौर्वे की है Oslo Iceland की रजिकिविक और डेन्मार्क की जो है वो है Copenhagen यह पांच जो है Nordic States है इनकी capital आपको याद करनी है Nordic States ब वो है Estonia, Estonia, Latvia, Lithuania और Nordic States है Norway, Sweden, Finland, Denmark और Iceland ठीक पारिटिक और Nordic में confused नहीं होना है अब देख लेते हैं जो बचावा Europe है ठीक है तो बचावा Europe में कौन कौन सी countries आ जाती है जो Western Europe की है जो की developed countries में आती है तो इनमें से एक सारी की याद करनी के आपको जूरत नहीं है जो भ तो सबसे बढ़ी country जो इनकी सबसे ज़्यादा इसमें involved है NATO में वो है United Kingdom तो इनकी capital क्या है London फिर है France इसकी capital है Paris, Germany की capital है Berlin, Madrid जो है वो Spain की capital है, Portugal की है Lisbon, Italy की है Rome और Greece की Athens ठीक है Austria है, यह neutral state है, यह NATO का part नहीं है, इसकी capital है Vienna और Prague जो है वो है Czech Republic की capital ठीक है, तो इसमें से आपको यही याद करना था, यह यह capital आपको याद करनी है, especially जो Eastern Europe की जो मैंने पहले दिखाई हैं आपको वो याद करनी है अब geography of regions में थोड़ी water bodies के बारे में जान लेते हैं, तो सबसे पहले जो मैं अब circle में देख रहे हैं, यह है Crimea का area जो की Russia ने annex कर ले था, 2014 में Ukraine से, ठीक है, यह Black Sea में है जैसे के आप देख रहे हैं, तो इसका significance क्या है, Black Sea में यह दो रहा है अभी, तो इसका significance क्या है, ठीक है अब यह जो है रस्ता बनता है, Mediterranean Sea को connect करता है through Bosphorus Strait, अब Bosphorus Strait बहुत important question है, यह कौन सी country में है, यह Turkey में है, ठीक है, तो Turkey आपको पता हिए जो Istanbul जो है, वो आदा Asia में, आदा Europe में है, तो Istanbul में यह connect करती हैं दोनो, Black Sea और Mediterranean Sea, तो सारी की सारी ships जो है, वो यहां से पास होती ह तो Ukraine ने request की थी Turkey को, कि जो आप Russian ships हैं, उनको Black Sea में आने ही ना दें, Bosphorus Strait को बंद कर दिये, तो यह इसलिए important वह जाता है, क्योंकि यह news में था, कि request किया गया था Turkey को, कि Bosphorus Strait को बंद कर दिया जाए, जिससे कि Black Sea में, Mediterranean Sea से रस्या की ships ना आस गये, ठीक है, तो Mediterranean Sea में जान connect करता है North Atlantic Ocean को, through Strait of Gibraltar, तो directly यह access point है, और एक important trade route है, from Russia to North Atlantic, या फिर अमेरिका को connect करने के लिए, यह बहुत important sea route है, तो यह पूरी geography of the region है, जिसको कि आप कोई समझना है, और याद करना है, important मैंने mark करती हैं, इसके अंदर, ठीक, अब आजाते हैं, अगली topic पे, अगले card head of states, कौन-कौन कर involved है, तो कुछ, आपको head of states को match करने के लिए पी, कहा जा सकता है, जो कि इस war के अंदर involved है, directly या indirectly, तो सबसे बहले तो आपको पता ही है, व्लादीमीर पूतिन, यह रशिया के president है, फिर आते हैं, वॉल्डोमीर जेलेंस्की, यह यूक्रेन के president है, Olaf Scholz, यह जर्मनी के chancellor है, एंजला मरकल जो retire हो गई थे ही, डिसेंबर में, उनकी जगह यह chancellor बने हैं, जर्मनी के, यह मैं आपको अलड़ी पता चुका हूँ, people in news वाले वीडियो में, फिर Emmanuel Macron है, यह फ्रांस के president है, Alexander Lukashenko, यह Belarus के president है, बहुत important है, यह last remaining dictator of Europe है, यूरोप में last dictator यही बचे हैं, Belarus के, जो कि रशिया के help कर रहे हैं, इसलिए यह person का name important हो जाता है, Alexander Lukashenko, Boris Johnson, UK के prime minister है, Joe Biden, USA के president, और last league, यह भी important है, EU की रोज आप सुनते होंगे, EU में प्रसाव रखा गया है, Ukraine को join कराने का, Ukraine ने application अपनी forward की थी, और EU में इसको accept भी कर लिया गया है, तो EU जो है European Union, जिसके बारे में आज वीडियो में जानने वाल हैं, इसके जो head हैं, जिसके आप head ही समझे, European Commission के president होते हैं, इनका नाम है Ursula von der Leyen, जो आप picture में देखने हैं, last picture में, bottom right corner पर इनका नाम है Ursula von der Leyen, यह EU की head हैं, अब ऐसे याद कर लिजे, अब आज़ते हैं, UNSC, United Nations Security Council, बहुत news में रहा है, UNSC और UNGA, इनके बारे में जान लेते हैं, यह क्या के हैं, तो UNSC के बारे में जानते हैं, पहले UNSC is one of the six principal organs of UN, UN की छे organs हैं, उनमें से UNSC एक important organ है, जिसका की काम क्या है, ensuring international peace and security, recommending admission of new UN members to journal assembly, approving changes to UN charter, बेसिकली यह जो हैं, यह executive और legislature, जो होते हैं, किसी भी पार्लेमेंट जैसे हैं, हमारी executive के हैं, जो मारी center government है, union government है, और जो पार्लेमेंट है, वो मारा legislature है, तो UNSC आप समझ सकते हैं, यह executive का का काम करती है, और जो UNGA है, वो assembly का का काम करती है, यह लोग सबक अगा करती है, ऐसे समझ दिए, ठीक, तो UNSC में, यह तीन इनके functions है, ठीक है, यह क्या authorize करते हैं, peacekeeping missions, अलगलग world के कोने में, international sanctions लगाते हैं, अलगलग countries पे, और military action को authorize भी करते हैं, तो यह, जो picture में देख रहे हैं, यह इनका सदन है, जहां पे इनकी meetings होती है, ठीक है, तो UNSC तो यह है, और इसके बारे में थोड़ी सा और जान लेते हैं, UNSC is the only UN body with authority to issue binding resolution on member states, तो यह binding resolutions जो है, member states पे यही सिरफ एक organ है, UN की, जो की apply कर सकते हैं, 24, October 1945 को बनाए गया था, इसमें 5 permanent member हैं और temporary members हैं 10, ठीक है, तो 5 permanent members तो सबको पता है, जिनके पास veto power है, और 10 temporary members हैं, जो की 2-2 साल के लिए left किये जाते हैं, और इनमें जो है, इंडिया अभी जो at present है, एक temporary member है, headquarter है, New York में, और 5 permanent members कॉनकों से, USA, UK, France, Russia and China, तो यह तो तो अब brief में UNSC के बार में, अब UNG के बार में जा ले था, जैसे कि मैंने का, यह assembly है, ठीक है, वो सारे की सारी members हैं, और सबको equal vote दिया गया है, at present 193 member states हैं, और सबका equal vote होता है, किसी भी आरे में discussion होती है, तो सबको equal vote दिया जाता है, इसके अंदर Ukraine में, जो Russian invasion का, aggression, जो Russia का, उसको condemn करने के लिए एक resolution लाए गया है, तो उसके अंदर सबको equal vote दिया गया है, उस पे voting करन हैं, लेकिन binding नहीं होगा, जैसे कि अगर UNSC में पास हो जाए, तो वो binding होगा, ठीक, अब इसके अंदर, इसके functions देख लेते हैं, क्या के important है, तीन basically important function है, यह Secretary General को appoint करते हैं, recommendation of security council, तो as present Secretary General of UN को होन है Antonio Grutas, ठीक है, तो यह आपको पता होना चाहिए, Portugal के हैं वो, और electing non-perman members of security council, उनको elect करती है, UN का budget approved करती है, यह इसके तीन principal काम है, headquarter कहा है, New York में ही है, और President यह आपको पता चुका हूँ, people in news वाली में, कि Abdullah Shahid, यह जो कि Maldis के हैं, इस session के, 76 session of UNGA के, जो है, President है, और यह 1945 में ही बिनाए गे थी, after World War II, तो यह था UNSC और UNGA के बारे में, अब एक organization और बची है, वो देख लेते हैं, जो की news में है, European Union, तो जैसे कि मैंने बताया कि, जो उनकी head है, Ursula Wonder Lane, उनके साथ देख लेते हैं, और इनकी important चीज़े, क्या क्या आपको पता होना चाहिए, prelims point of issue, ठीक है, तो European Union, जो है, वो एक political and economic union of 27 member states, that are located in Europe, तो Europe की 27 countries का member है, Brexit आप को पता होगा, वो इससे related है, कि जो European Union से बाहर हो गया था, Britain, तो वो Brexit का गया था, तो ये European Union के अदर अब 27 states है, ये economic union है, यानि कि free trade union के लिए इसको बनाया गया है, amongst member states, masterish treaty came into force in 1993, और इसको European Union बन गया था, तो question पूछा जाता है, कि masterish treaty किससे related है, very very important, बहुत बहुत ही प European Union से, और ये बनायेगे थी 1993 में, ये single market has been established through standardized system of law that apply to all markets, तो ये internal single market है, जैसे इंडिया में आप अलगलग state में trade कर सकते हैं, वैसे ही इसमें आप जा सकते हैं, free movement of people, goods and services and capital allowed होती है, इसके अंदर जैसे इंडिया में आप कहीं भी invest कर सकते हैं, कहीं भी आप धर ले सकते हैं कहीं भी आप sell कर सकते हैं, job कर सकते हैं, तो वैसे ही इनोंने 27 country की बना रखी है, ठीक, headquarters है इनका Brussels, Belgium में, सारी की सारी जो institutions हैं European Union के, जो हम देखने वाले अगली slide में, वो Brussels में है, except for bank and court of auditors, ठीक है, तो 6 basically important institutions है EU के short में देखेंगे, बहुत ही European Council सबसे बहुत है, ठीक है, तो European Council के, it brings together head of state of the government, तो जो countries है EU की, उनके head of states, जब एक साथ मिलते हैं, उसको European Council का जाता है, और वो political direction प्रोवाइड करते हैं EU की, second है Council of European Union, तो European Council और Council of European Union में confused नहीं होना है, ठीक है, तो Council of European Union में के है, consists of one government minister from every state, and it is a lawmaking process, lawmaking के लिए ये Council of European Union है, European Commission, ये executive body है, ठीक है, तो उपर वाली दो जो है, वो legislative bodies है, law बनाती है, और European Commission है, वो execute करता है, तो Ursula von der den, जो है, वो इसकी head है, commission की, ठीक है, तो executive of the European Union है, European Commission, European Parliament again, it is lawmaking institution है, European Union का, जो picture में देख रहे हैं, green में, ये सारी की सारी EU states है, ठीक है, तो और कौन से है, European Court of Justice, जो की, जो European law जो बनाती है, European Union, उसको apply करने में, अलग-लग members के बीच में, अगर dispute हो जाए, countries के बीच में, उनको solve करने के लिए बनाया गया, European Court of Justice, Court of Auditors है, जैसे कि हमारा CAG है, वैसे इनका Court of Auditors है, जो उनकी accounting और auditing को देखता है, European Southern Bank, ये है, Frankfurt, Germany में, तो बेसिकली जो पहले के 6 है, वो 6 और solution important है, ये जो bank है, ये extra है, ठीक है, ऐसे याद करना है, अगले topic पर आएता है, vacuum bomb, तो vacuum bomb बहुत news में रहा है, कि Russia ने use कर दिया है, Ukraine के खिलाफ, अब ये allowed नहीं है, prohibited है, तो इसके बारे में जान लेते हैं, तो ये है कि basically, thermobaric weapon, aerosol bomb, fuel, air explosive, और vacuum bomb, ये चार नामों से जाना जाता है, thermobaric weapon, aerosol bomb, fuel, air explosive, और vacuum bomb, इसमें क्या होता है it uses the oxygen of the surrounding, जो आसपास, जब ये फटता है न, तो इसमें से fuel निकलता है, सिर्फ वो जलता नहीं है, जो आसपास की air है, उसको use करके ये burn होना शुरू होता है, तो इससे का होता, high temperature produce होता है, और ये oxidation reaction पे based है, ठीक है, और जो इसकी blast की wave है, वो जो normal conventional condensed explosive weapons है, उनसे बहुत ज साधा होती है, और thermobaric weapon में 100% fuel होता है, जो normal weapons होते है न, उसमें 25% fuel होता है, और 75% उस fuel को जलाने के लिए oxidizer होता है, तो वो oxidizer fuel को जला देता है, इसके अंदर के 100% fuel है, क्योंकि आसपास की oxygen लेके जल जाएगा, और इसलिए ये जादा खतरनाक एक weapon है, और इसको जो है, ज आपको पता होना चाहिए, क्या है और इसका कैसे work करता है, ठीक, अब हम आजाते है, parlements of the world, तो अभी आपने duma बहुत सुनो होगा, kremlin बहुत सुनो होगा news में, तो ये थोड़ी से मैंने जो important अलगलग parlements, जो है, legislate law making bodies है, अलगलग countries की, जो आपको पता होनी चाहिए, उस क्रेमलीन उसको खा जाता है, executive का जो हैड है, वो क्रेमलीन हो जाएगा, और जो decision making जहां पर law pass होते है, जिसने की आपको recommend किया था, कि Donbass region को independent republic बनाया जाए, पूतिन को ये recommend किया था, वो डूमा ने किया था, तो डूमा इनकी national assembly है, रश्या की, फिर USA की Congress का जाता है, बृ वेरी इंपोर्टन पूछा जाता है, जपैन की भी पूछा जाता है, डाइट इसको का जाता है, मलेशिया, माल्दीव, सौधी रवेन की का जाता है, मजलिस, ठीक, नॉर्वे की sorting, Spain की courtes, Taiwan की, coincidentally या आइरोनिक ये आप कह सकते है, इसको यूआन का जाता है, ठीक है, तो Taiwan क की का जाता है, यूआन, लास्ट टॉपिक देख लेते हैं, जो लास्ट कार्ड है हमारा, जो की 13th कार्ड है, वो है, economies एट से, कि क्या-क्या stake पे है, इस वार्प में, economy कैसे-कैसे, एफेक्ट हो रही है, वो हम रीजन जानेंगे, साथ रीजन्स में इडेंटिफे करें, जो क की एफेक्ट हो रहे हैं, तो सबसे बहले तो आपको पता ही होगा, crude oil and natural gas, तो रश्या जो है, वोर्ल में third largest producer of crude oil है, जिसमें की 11% of the world production है, तो अगर बैन लगता है रश्या पे, तो transaction नहीं हो पाएंगी, crude oil रश्या का निपिक पाएगा, तो 11% ये world की production निकल जाएगी, तो supply constraint हो जाएगा, और price जो है crude का, already 110 dollar as on date में जब बात कर रहा हूं, फाच गया है, ये और 125 dollar की तरफ बढ़ जाएगा, और रश्या जो है, second largest producer of natural gas है, अफ्टर यूएस है, तो यूरोप की जो demand है, natural gas की हीटिंग के लिए यूज की जाती है, basically, क्योंकि ठंड बहुत होती है, तो ये भी बहुत वहाँ पे prices increase हो जाएंगे, इन दोनों के अगर war continue रही और sanctions लगते है, second है trade, trade में रश्या एक बहुत ही बड़ी country है, लेकिन as on date, इंडिया से financial year 2022 में, अगर total imports देखे जाएं, हम trade deficit में, मैं आपको बतायता हूं, रश्या से, 2.8% of total imports हमारे रश्या से है, तो ये भी effect होंगे, क्योंकि हम transact नहीं कर पाएंगे रश्या से, inflation increase हो जाएगी, जब crude oil 125 जॉलर पहुच जाएगा, gas के prices बढ़ जाएंगे, तो inflation भी increase होगी, क्योंकि ये indirectly, हमारे commodity के prices को भी increase करेंगे, investments in Russia, अब रश्या जो है, वहाँ पे हमारे बहुत सारे stakes है, ONGC ने invest कर रख है, वहाँ अलग-लग oil fields में, और भी इंडिया की companies हैं, जिन्होंने invest कर रख है, वहाँ exploration में, तो ये सारी की सारी हमारी investments जो है, वहाँ पे वो खत्रे में आ जाएंगी, और रश्या ने अलरी बैन investments वहाँ पे खत्रे में हो जाएंगी, defense procurement, S-400 आपको पता है, सबसे बड़ा हम ले रहे हैं, वहाँ से defense system, air defense system, कुछ आ भी चुके हैं, इन में से, तो ये सारी deals जो हैं हमारी खत्रे में पढ़ जाएंगी, AK-56 की जो राइफल का plant लगना है, UP में, ये भी सारा का सारा हमारा में हो जाएगा, अगर sanction continue, अब ये सब होगा, तो lower growth होगी, Europe की economies hurt होगी, defense पे ज़्यादा expenditure होगा, trade कम होगा, तो growth भी कम होगी और GDP कम होगी, और lastly, financial markets आप देख रहे होगे, लास्ट कुछ दिन में, कितनी ज़्यादा highs से हम नीचा आ चुके हैं, और Dow Jones देख लेंगे, जो हमारे cards हैं, हमने जो पता होने चाहिए, prelims के साफ से, Ukraine और Russia की वार के बीच में, जो important topics भर के आते हैं, सारे के सारे हमने discuss करें, मैं आपको guarantee के साथ कह सकता हूँ, इन में से कुछ ना कुछ questions जरूर बनेंगे, और एक नहीं, एक से कई ज़्यादा questions इसमासे, किसी में आपको पसंद आये होगा, तो आप सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगर पसंद आया है, तो वो ही है का हमारा reward होता है, इतना महनत करने का, और अगर आप already हमारे सब्सक्राइबर ने हैं, तो लाइक कर देना, और अपने दोस्तों साथ शेर कर देना, जिससे वो भी इस वीडियो का फाइदा होते हैं, तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले, बब बाई, और अपी लर्ने,